हेलो स्टूडेंट्स, क्लास सेवन बच्चों चैप्टर सिक्स अभी हमारा, इसका पार्ट थ्री है आज। चैप्टर सिक्स ही अभी हमारा चल रहा है बच्चों, town traders and craftspersons. The town on the west coast were home to Arab, Persians, Chinese, Jewish and Syrian Christian traders. जो ये पश्चिमी तट के जो टाउन्स थे उसमें अरबी, फारसी, चाइनीज़, यहूदी और सीरियाई ईसाई आकर बस गए थे। Indian spices and cloth sold in the Red Sea port were purchased by Italian traders and eventually reached European markets fetching very high profits. बच्चों जो रेड सी पोर्ट यानी लाल सागर बंदरगाह पर जो भारतीय मसाले और कपड़े आदि बेचे जाते थे वो किसके द्वारा खरीदे जाते थे? इटालियन व्यापारियों के द्वारा खरीदे जाते थे और फिर ये यूरोपीय मार्केट में जो है काफ़ी ऊंचे दामों में वहाँ पर सेल किए जाते थे। Spices growth in tropical climate यानी ट्रॉपिकल क्लाइमेट में जो मसाले उगते थे जैसे पेपर है, सिनेमम है, नटमेग है, यानी जैसे मिर्च, काली मिर्च है, सौंठ, वो दालचीनी है, जायफल है, सौंठ है आदि, इन सब के जो है एक important part of the European cooking का ये इम्पोर्टेंट पार्ट हो गए थे। And cotton cloth was very attractive, this eventually drew European traders to India. और जो कॉटन क्लोथ थे वो जो है उनसे ये यूरोपियन लोग जो है काफ़ी अट्रैक्ट हो गए थे, जिससे कि वो इंडिया में व्यापार करने के लिए आने लगे थे। वी विल छोड़ो इसको, अब है Kabul. With its rugged mountain, rugged और mountainous landscape, Kabul in present day Afghanistan, यानी जो अफगानिस्तान में है अब काबुल, ये जो है इसकी रग्ड लैंडस्केप और माउंटेनियस के कारण ये जो है became politically and commercially important for the sixteen century onwards. तो ये मतलब काबुल जो है अपने पहाड़ी और जो रग्ड इसकी लैंडस्केप थे उसके साथ सोलहवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी से ये जो है पॉलिटिकली और कमर्शियली दृष्टि से महत्वपूर्ण बन गया था। Kabul and Kandahar were linked to the celebrated silk route. Kabul और कांधार जो है ये सिल्क रूट के जो है इनसे जो है सिल्क रूट का जो मार्ग था वह जुड़ गया था। बिसाइड इसके अतिरिक्त ट्रेड इन हॉर्सेज वाज, यहाँ पर जो है घोड़ों के भी व्यापार होने लगा था इसी रास्ते में। इन द सेवनटीन सेंचुरी, सत्रहवीं शताब्दी में जैन बैप्टिस्ट टर्न, ये नाम है बच्चों, जैन बैप्टिस्टे टेवर्नियर ने इस चीज़ का अनुमान लगाया था कि जो कि एक डायमंड मर्चेंट था, उसने ये अंदाज़ा लगाया कि काबुल में जो है लगभग तीस हज़ार रुपये की सेल होती है घोड़ों की। तो which was a huge sum in those day, उस उन दिनों में जो है ये बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी। कैमल्स कैरिड और जो कैमल्स थे, यहाँ पर कैमल्स भी लाए जाते थे, ड्राइड फ्रूट्स भी लाए जाते थे, डेट्स, खजूर, कारपेट्स वगैरह, सिल्क एंड इवन फ्रेश, और यहाँ तक कि फ्रेश फ्रूट्स आदि भी काबुल और उसके जो है सब कॉन्टिनेंट यानी उपमहाद्वीप के अलग क्षेत्र, क्षेत्रों में जो है लाए जाते थे। और slaves were also brought here to sell और यहाँ पर गुलामों को भी लाकर बेचा जाता था। अभी बच्चों हमारा ये क्राफ्ट्स इन टाउन यानी नगरों में जो है शिल्प यहाँ पर दिया नहीं गया, इसका हेडिंग है इसका। तो crafts persons of Bidar were so famed for their inlay work in copper and silver that it came to be called Bidri. जो uh, बीदर में जो है क्राफ्ट जो काम था सिल्वर और कॉपर पर, ये देखो आप देख रहे हैं ना, ये जो इस तरह से नक, किया गया है, इसको जड़ाई का काम किया गया है, इसमें नक्काशी बोलते हैं इस तरह से कुछ, तो ये इस तरह का काम दिखाया गया है। तो इसको क्या बोलते थे, बीदरी कहते थे। बीदर में होता था इसलिए यहाँ पर ये बीदरी नाम से फेमस हो गया था। द पांचाल्स और विश्वकर्मा, पांचाल्स या विश्वकर्मा कम्युनिटी के लोग इसमें सम्मिलित, जैसे गोल्ड स्मिथ है, ब्रॉन्ज स्मिथ है, ब्लैक स्मिथ है, मेजन्स है और कारपेंटर्स पर इसमें जो है बिल्डिंग यानी टेम्पल्स बनाने में ये लोग बहुत महत्वपूर्ण माने जाने लगे थे। इनमें इन लोगों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होने लगी थी। They also played an important role in the construction of palaces और ये जो है पैलेस यानी महलों आदि को बनाने में भी इनका रोल बहुत महत्वपूर्ण हो गया था। Big building tank and and reservoirs reservoirs यानी जलाशय वगैरह जो है बड़ी बड़ी इमारतें, टैंक और जो जलाशय आदि थे उनको बनाने में इनका महत्वपूर्ण भूमिका निभाने लगे थे। Similarly weavers such as the Saliyar और cake collars emerge as prosperous communities और जो यहाँ के वीवर्स थे और जो सेलियर थे यानी बुनकर थे, वो जो है वो बहुत समृद्धशाली कम्युनिटी में बदल गए थे। मेकिंग डोनेशन टू टेम्पल्स और ये टेम्पल्स को डोनेट भी देने लगे थे, दान आदि देने लगे थे। Some aspects of cloth making like cotton और कुछ लोग जो है इस कॉटन से यानी सूती वस्त्रों से जुड़े हुए व्यवसाय से जुड़ गए थे, जैसे कि क्लीनिंग, कपड़ों की सफाई में, काटने में और रंगों रंगने आदि में इसमें वो जो है स्वतंत्र ये जो है इसके यहाँ के स्वतंत्र व्यवसाय बन गए थे यहाँ के। यानी देखिए बच्चों ये क्या है, ये एक कैंडल स्टैंड है सेवनटीन सेंचुरी का। देखिए कैंडल स्टैंड, इसमें किस तरह से वर्क किया गया आप देखिए इसमें, ठीक है। और ये एक शॉल है, शॉल का जो किनारे होते हैं ना उसका डिज़ाइन दिखाया गया है।
अब आइए नेक्स्ट है कि the changing fortunes of towns कि जो नगरों के जो भाग्य थे वो कैसे बदल गए, शहरों के बदलते हुए भाग्य। Some towns like Ahmedabad Gujarat went on to become major commercial cities but others like Thanjavur shrank in size and importance over the centuries. यानी कि कई शताब्दियों के लंबे समय से, लंबे समय से गुजरात में है जो अहमदाबाद, उसके जो है कुछ नगर जो है बड़े बड़े व्यापारिक केंद्रों के रूप में विकसित हो गए थे, लेकिन जो तंजावुर था वह क्या हो गया, उसकी इम्पोर्टेंस कम हो गई थी। मुर्शिदाबाद वेस्ट बंगाल में है जो कि भागीरथी नदी के किनारे है which rose to prominence as a centre for silk and became the capital of Bengal in seventeen four में। तो ये जो ये इसका दिखाया, बताया गया है कि जो मुर्शिदाबाद था, जो पश्चिमी बंगाल में भागीरथी नदी के तट पर स्थित था, वो रेशमी वस्त्रों के के कारण ये जो प्रमुख केंद्र के रूप में ये 1704 में उभरा था, जो कि बंगाल की राजधानी बन गया था। Declined um, uh, फिर declined in the course of century as the weavers faced competition from cheap mill made cloth from England. लेकिन इसी शताब्दी में जो है इसका अंत भी होना शुरू हो गया था, क्योंकि इस जो यहाँ के जो वीवर्स थे वो इंग्लैंड से जो मिलों से बनकर जो सस्ता कपड़ा आ रहा था उस कंपटीशन को वो फेस नहीं कर पाए थे। A closer look Hampi Masulipatnam and Surat. अब इसमें हम्पी, मसूलीपट्टनम और सूरत, इसकी जो है क्लोजर लुक देखिए इसका नज़दीकी से इसका the architectural splendour of Hampi, यानी जो हम्पी की जो आर्किटेक्चरल स्प्लेंडर यानी आर्किटेक्चरल सौंदर्य, उसकी जो वास्तुकला उसकी सुंदरता के बारे में बताया गया है। Hampi is located in the Krishna Tungabhadra basin. Hampi जो है कृष्णा तुंगभद्रा नदी के किनारे पर स्थित है। Which form the nucleus of the Vijayanagara empire founded in thirteen thirty six. यह नगर जो है थर्टीन थर्टी सिक्स में विजयनगर साम्राज्य का केंद्र स्थल था। The magnificent ruins at Hampi reveal a well fortified city. ये जो है बहुत, ये जो शहर, इस शहर के जो है हम्पी शहर के जो खंडहर हैं उन्हें देखकर पता चलता है कि ये जो कितना वेल फोर्टिफाइड था। No mortar or cementing agent was used in the construction of these wall. इसकी दीवारों को बनाने के लिए किसी भी प्रकार की सीमेंट आदि का उपयोग नहीं किया गया था। And the technique followed was to wedge them together by interlocking. Sorry, देखिए इसमें जो है यहाँ पे जो इस इनके जो दीवार आदि को बनाने में किसका उपयोग किया गया था, पत्थरों को इस तरह से लगाया जाता था एक दूसरे में फंसाकर कि वो जो है मतलब इनको आपस में काफ़ी फंसाकर इनको बनाया जाता था, इंटरलॉक किया जाता था।
अब है a fortified city. This is how a Portuguese traveller Domingo Paes described Hampi in the sixteen century. कि एक पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेज उसने जो है सोलहवीं शताब्दी में हम्पी नगर का वर्णन इस प्रकार किया था कि at the entrance of the gate where those pass who came from Goa, this king has made within a very strong city fortified with with uh, fortified with walls and towers. These walls are not like those of other cities but are made of very strong masonry such as would be found in few others part, and inside very beautiful towns of buildings made a after made after their manner with flat roofs. तो इसमें बताया गया था कि जो गोवा से आने वाले लोग थे वो जिस प्रवेश द्वार से जिस प्रवेश द्वार से गुजरते थे तो उस द्वार के भीतर जो है जो वहाँ के राजा थे उन्होंने बहुत ही सुंदर तरीके से उस नगर को बसाया हुआ था और जो वहाँ की दीवारें थी वो किस वो फोर्टिफाइड थी, मतलब बहुत अच्छी तरीके से बनी हुई थी और ये दीवारें अन्य नगरों की दीवारों जैसी नहीं थी, बल्कि यहाँ के जो मजदूर जो मिस्त्री वगैरह थे उन्होंने एक ऐसा नमूना बनाया जो कि अन्य भागों में बहुत ही कम देखने को मिलता है, जिसके भीतर जो है उसी रीति से बनाए गए भवनों की अत्यंत सुंदर कतारें भी हैं और इसकी जो छतें होती थी वो कैसी होती थी, सपाट होती थी। The architecture of Hampi was distinctive. The buildings in the royal complex had splendid arches, domes and pillared halls with, uh, with niches for holding sculptures. जो यहाँ की हम्पी की जो वास्तुकला थी वो बहुत ही विशेष प्रकार की थी। यहाँ के जो रॉयल कॉम्प्लेक्स होते थे उनके जो आर्चेस और डोम्स होते थे और जो यहाँ के ये इसमें जो है कि बहुत ही बड़े बड़े जो आर्चेस होते थे और उसमें डोम्स वगैरह बने होते थे and pillared halls with niches for holding sculptures और वहाँ पे कई पिलर वाले जो है हॉल भी हुआ करते थे। They also had well planned orchards and pleasure gardens with sculptures motif motifs such as the lotus and corbels. और जो यहाँ के बाग बगीचे होते थे वो भी सुनियोजित होते थे, जिनमें कि कमल और टोड ये चीज़ इस तरह से करके ना, जैसे इस तरह से बने रहते फ्लावर से, इस तरह की सुंदर चित्रकारी होती थी यहाँ पर। In its heyday in the fifteen century, यानी पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में Hampi Hampi bustled with commercial and cultural activities. जो हम्पी में थी वो पंद्रहवीं और सोलहवीं शताब्दी में यहाँ की जो कमर्शियल और कल्चरल एक्टिविटीज़ थी वो बहुत अधिक यहाँ पर उसकी फेमस थी, गुंजायमान थी। मूर्स, मूर्स एक नाम है, a name used collectively of Muslim merchants. Muslim merchant जो होते थे उनके ग्रुप का नाम था मूर्स। और चेटीज और and agents of European traders such as the Portuguese thronged the markets of Hampi. तो उन दिनों में जो है हम्पी के जो बाजार थे उसमें जो मूर्स थे, चेटियार थे, पुर्तगाली थे और जो यूरोपीय व्यापारी थे उनके एजेंटों का यहाँ पर जमघट लगा रहता था। Temples were the hub of cultural activities and Devadasi performed before the deity, royalty and masses in the many many pillared halls in the Virupaksha, a form of Shiva temple. जो टेम्पल्स थे वो यहाँ पर जो है कल्चरल एक्टिविटीज़ के हब यानी केंद्र हो गए थे और जो देवदासी थी वो यहाँ पर नृत्य वगैरह करा करती थी। किसके सामने? ये रॉयल्टी राजाओं के सामने, जनसाधारण के सामने, यानी बहुत से पिलरों से बने हुए जो हॉल्स होते थे जिसमें विरूपाक्ष यानी एक शिव का रूप है वो मंदिर, वहाँ पर वो भगवान के सामने, जनसाधारण के सामने और राजा आदि के सामने जो वो देवदासियाँ थी वो नृत्य किया करती थी। The Mahanavami festival known today as Navratri in the south. Mahanavami festival जो कि साउथ में नवरात्रि के नाम से जाना जाता है, was one of the most important festival, एक अत्यंत महत्वपूर्ण फेस्टिवल था, सेलिब्रेटेड इन हम्पी, जो हम्पी में मनाया जाता था। Archaeologist have archaeologist have found the Mahanavami platform where the king received. Archaeologist लोगों ने पाया कि महानवमी का जो मंच था जहाँ पर राजा अपने अतिथियों का सत्कार किया करता था और जो उनके सबऑर्डिनेट वगैरह थे जो उनके लिए जो उपहार वगैरह लाते थे वो वहाँ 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 पर ले उनसे स्वीकार किया करता था और वह यहाँ से जो है डांस, म्यूजिक और रेसलिंग यानी कुश्तीबाजी आदि भी देखा करता था। हम्पी जो है इसका पराजय हुई विजयनगर की पंद्रह सौ पैंसठ में जो दक्षिण के सुल्तान थे उनके शासक थे गोलकुंडा, बीजापुर, अहमदनगर, बेरार और बिदर के द्वारा जो थी यहाँ पर इनका इसका हम्पी का जो है यानी विजयनगर का जो जो था उसकी पराजय हुई थी यहाँ पर। ये पंद्रह सौ पैंसठ में जो दक्कनी सुल्तान थे उनके द्वारा जो है विजयनगर की पराजय के बाद हम्पी का जो क्या हो गया था, विनाश हो गया था। ठीक है बच्चों, आज इतना ही, फिर इससे आगे कल हम पढ़ेंगे। Okay, thank you.